इसी तरह जब गैस से, गैसियस फॉर्म से वापस द्रव फॉर्म में आ जाती है जब कोई वस्तु या पदार्थ, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं संघनन, ठीक है। तो संघनन हुआ कि जब गैस से द्रव बनता है और जब द्रव से गैस बनता है तो वाष्पीकरण कहलाता है। इसी तरीके से जब ठोस से द्रव आता है तो उसको गलन बोलते हैं और द्रव से ठोस जब बनता है तो उसको संगलन बोलते हैं। इसी तरीके से जब गैस ठोस बनती है या ठोस जो है वो फिर से गैस बनता है तो इसका मतलब है वो कौन सी प्रोसेस है, ऊर्ध्वपातन, ठीक है। और जो प्रोडक्ट बनते हैं इससे वो होते हैं ऊर्ध्वपातित पदार्थ, ठीक है बच्चों। अब आ जाते हैं WRKSHEET पर। अपनी WRKSHEET में बताया कि जो पदार्थ होता है वो दो प्रकार का हो सकता है, या तो वो शुद्ध होगा या फिर मिश्रण होगा, ठीक है। शुद्ध तत्व जो होते हैं, शुद्ध पदार्थ जो होते हैं वो दो प्रकार के हैं, तत्व और यौगिक। और मिश्रण जो है यानी कि अशुद्ध पदार्थ जो होते हैं वो मिश्रण कहलाते हैं। वो दो प्रकार के हैं, समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण। इनको एक एक करके बिल्कुल समरी वाइज हम इसको कर लेते हैं। शुद्ध पदार्थ के जो प्रकार हैं तत्व और यौगिक। तत्व तो हम, हमें पता ही है कि जो तत्व है वो सबसे छोटा पदार्थ का सबसे छोटा भाग होता है। भौतिक विधि से इसको विभाजित नहीं किया जा सकता अब आगे और, यानी कि पदार्थ वो पदार्थ की सबसे छोटी चीज़ यानी कि सबसे छोटा वो भाग तत्व कहलाता है जिसको अब आगे और नहीं तोड़ा जा सकता। इसी तरीके से यौगिक होते हैं। तो यौगिक क्या होते हैं, दो या दो से अधिक तत्वों से मिलकर बने होते हैं। वो पदार्थ जो होता है वो शुद्ध होता है। दो या दो से अधिक तत्व रासायनिक क्रिया करके यौगिक बनाते हैं, जिस तरीके से पानी और ग्लूकोज, ठीक है। अब हमने देखा था कि पानी का, सॉरी, पानी का जो फॉर्मूला है वो है एच टू ओ, ठीक है। ये टू जो है ना बेटा, ये केमिकल फॉर्मूला में इसके साथ नहीं लिखा जाता, बल्कि एच से थोड़ा सा नीचे करके लिखा जाता है, ये आप सब जानते होंगे, कुछ बच्चों ने क्वेश्चन पूछा था। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मेल से बनता है वाटर, ठीक है, एच टू ओ। लेकिन इसमें हाइड्रोजन जो होती है वो एच टू यानी कि हाइड्रोजन गैस के रूप में होती है, ओ टू यानी कि ऑक्सीजन भी जो है गैस के रूप में होती है, और ये दोनों मिलकर क्या बना लेते हैं, एच टू ओ बनाते हैं। और ये तो एक द्रव होता है, तो ऐसा जो है इनका जो मेल है एच टू का और ओ टू का, हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस का, ये केवल रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा ही संभव होता है। तो तत्व और यौगिक जान गए आप सब। तो समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण को एक बार फिर से देख लेते हैं। तो बच्चों समांगी मिश्रण जो होता है उसमें इसके संगठकों की जो बनावट होती है वो समान होती है, ठीक है, जिसमें हमें पता ही नहीं चलता, घुलनशील होते हैं बिल्कुल। और विषमांगी मिश्रण में क्या होता है, इसके संगठकों की बनावट भौतिक दृष्टि से अलग तो होती है, लेकिन जो है वो बिल्कुल उसमें घुला हुआ होता है। इसके विभिन्न अवयवों के बीच स्पष्ट पृथक्करण सीमाएँ नहीं होती हैं, यानी कि जो इसके अवयव होते हैं वो एकदम घुले हुए नज़र आएँगे। इसी तरीके से विषमांगी मिश्रण में क्या होता है, इसके अवयवों में बिल्कुल पृथक सीमाएँ नज़र आती है। पृथक मतलब बिल्कुल अलग अलग। जैसे हम एक ग्लास वाटर ले लेते हैं और उसके अंदर हम आप, हम डाल देते हैं नीचे पानी और ऊपर से हम उसमें कोई भी ऑयल डाल देते हैं, तो आपने देखा होगा कि ऑयल जो है वो ऊपर नज़र आएगा अलग से, उसकी अलग से आपको लेयर नज़र आएगी और पानी जो है वो नीचे रह जाएगा। तो ये क्या है, इससे पता चल रहा है कि ये विषमांगी मिश्रण है, दोनों के अवयव बिल्कुल अलग अलग हैं और वो एक दूसरे से अलग अलग दिखाई दे रहे हैं। समांगी मिश्रण के उदाहरण होते हैं शक्कर हो गया, चीनी का विलयन, शक्कर या चीनी का विलयन पानी के अंदर, ठीक है। इस तरीके से विषमांगी मिश्रण का उदाहरण है सोडियम क्लोराइड, यानी कि जो कि नमक है हमारा, सोडियम क्लोराइड जो है नमक का ही केमिकल फॉर्मूला है, और लोहे की छीलन, ये क्या है, विषमांगी मिश्रण है। अगर सोडियम क्लोराइड और लोहे की छीलन दोनों को मिक्स कर दिया जाए तो वो एक विषमांगी मिश्रण होगा। उसमें दोनों संगठक जो हैं, दोनों संगठक कौन कौन है, एक सोडियम क्लोराइड है और दूसरा कौन है, लोहे की छीलन, ये दोनों अलग अलग उसमें नज़र आएंगे। तो ये थे समांगी और विषमांगी मिश्रण, ठीक है। नेक्स्ट है कि जो समांगी मिश्रण होते हैं वो विलयन होता है उसका एक पार्ट, और विषमांगी मिश्रण के दो पार्ट दे रखे हैं, निलंबन और कोलाइड्स। इनको पहले हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन इस WORKSHEET में हम फिर से इसकी एक समरी ले लेंगे और जल्दी से इसको रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं विलयन के बारे में। तो विलयन क्या होता है, दो या दो से अधिक पदार्थों का एक समांगी मिश्रण होता है। इसमें दो या दो से अधिक मिले होते हैं, लेकिन वो मिश्रण कैसा होता है, समांगी होता है, और इसके जो कण होते हैं उनमें समांगिकता होती है, एक जैसे होते हैं उसके सारे कण। इसके कण इतने छोटे होते हैं कि आंखों से नहीं देखे जा सकते, यानी कि बहुत छोटे कण वाले जो आ, होते हैं मिश्रण, उनमें समांगी मिश्रण वो विलयन कहलाते हैं, ठीक है। और विलयन में से प्रकाश का मार्ग दिखाई नहीं देता, क्योंकि उसके जो कण होते हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं कि आंखों से देखे नहीं जा सकते हैं। छानने की विधि द्वारा विलेय के कणों को विलयन से पृथक नहीं किया जा सकता। जो छानने की विधि है वो एक भौतिक विधि है और उसके द्वारा तो विलय विलेय के कण जो हैं वो विलयन में से नहीं निकाले जा सकते, उनको अलग नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये बिल्कुल उसके अंदर एक समांगी मिश्रण में घुले होते हैं, क्योंकि वो उसके जो अवयव हैं बिल्कुल एक दूसरे में घुलनशील हो जाते हैं और ये स्थायी रहता है, जैसा है वैसा ही रहता है। उसके बाद है निलंबन। निलंबन क्या होता है, वो एक विषमांगी मिश्रण है। हमने भी पढ़ा कि विषमांगी मिश्रण के दो उदाहरण हैं, दो प्रकार के होते हैं, निलंबन और कोलाइड्स। तो निलंबन कैसे हैं, वो भी एक विषमांगी मिश्रण है और इसके कणों में समांगिकता नहीं होती। इसके जो कण होते हैं, इसके जो अवयव होते हैं वो बिल्कुल अलग अलग होते हैं। इसके जो कण होते हैं वो बड़े होते हैं और आंखों से देखे जा सकते हैं। इनके निलंबित कण प्रकाश की किरण को फैला देते हैं, यानी कि प्रकाश की किरण को फैलाते हैं, इतने बड़े होते हैं और इन्हें छानने की विधि से अलग किया जा सकता है और ये अस्थायी होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है अपना कोलाइड।
कोलाइड क्या कहता है कि कोलाइड भी एक विषमांगी मिश्रण होता है, ठीक है, लेकिन इसके कणों में भी समांगिकता नहीं होती है अलग अलग तरह के होते हैं। इनके आकार छोटा होने के कारण इनको आँखों से नहीं देखा जा सकता। ये प्रकाश के मार्ग को दृश्य बनाते हैं और टिंडल प्रभाव दिखाते हैं। इनके जो कणों का साइज़ होता है बच्चों, वो विलयन और निलंबन के बीच के साइज़ का होता है, ठीक है। तो ये टिंडल प्रभाव तो दिखाते हैं, लेकिन आँखों से नहीं देखे जा सकते। छानने की विधि से इसके कणों को पृथक नहीं किया जा सकता और ये अस्थायी होते हैं। तो ये हो गए हमारे तीनों चीज़ें, विलयन, निलंबन और कोलाइड्स, ठीक है बच्चों। अब आ जाते हैं WRKSHEET पर। तो WRKSHEET में आपको क्वेश्चंस दिए हुए हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है जो है आपका, वो है एक ऐसे पदार्थ का नाम लिखिए जो हमारे आसपास तीन अवस्थाओं में पाया जाता है। ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, लेकिन एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भी है कि एक ऐसी चीज़ का नाम बताना जो कि हमारे आसपास ही है और तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। तीनों अवस्थाएँ कौन-कौन सी हैं बच्चों? वो हैं द्रव, गैस और ठोस। तो तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, वो आपको बताना है। इसका एक हमने जो ऊपर डिस्कशन किया था उसी का एग्जाम्पल लेके किया था, तो आप समझ गए होगे, है ना। इसका आंसर आप लिख दीजिए। विलयन निलंबन से किस प्रकार भिन्न होता है? तो विलयन जो है वो निलंबन से बिल्कुल भिन्न होता है। अभी हमने डिस्कस किया है कि विलयन और निलंबन और कोलाइड में क्या-क्या फ़र्क है और किस तरीके से इनकी डेफिनेशन दोगे आप, तो इसमें से आप देख के लिख सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट है, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यौगिक किसे कहते हैं? तो यौगिक क्या होते हैं? यौगिक किन्हीं दो यौगिकों के नाम बताइए। तो यौगिक की डेफिनेशन यहाँ बिल्कुल शॉर्ट में दी हुई है, आप इसके लिए आप एनसीईआरटी का भी प्रयोग कर सकते हैं या पुरानी WRKSHEET जो हम पहले कर चुके हैं उनमें इसको मतलब अच्छे से डिफाइन किया गया था, वहाँ से भी आप इसको नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिश्रण क्या होता है और निम्न पदार्थों को मिलने पर किस प्रकार का मिश्रण तैयार होता है? तो मिश्रण क्या होता है, मिश्रण के बारे में भी हम एक बार।